हेलो बच्चों, चलिए विषय को आज आगे बढ़ाते हैं और हम पढ़ रहे थे विषय हेर फेर। तो ये अध्याय छः है और विषय का नाम है हेर फेर और ये एक व्यंग रचना है। तो हमने पढ़ा था कि एक मजदूर जो कि बहुत गरीब था और अपने काम से लौटते वक्त वो जब रास्ते पे जा रहा था तो एक बारात देख के रुक गया, लेकिन उसे रास्ते से हटने के लिए बारातियों ने उसे बहुत मारा पीटा और उसके कपड़े फाड़ दिए और फेंक दिया झाड़ियों में। तो उसे ये एहसास हुआ, ये सब हुआ क्योंकि वो गरीब है, ठीक है। तो उसके मन में ये जो थी बात कि एक गरीब है इसीलिए उसे ऐसा व्यवहार दिया गया, तो उसे वो बहुत बुरा लगा। उसे लगा जैसे कि गरीबी एक अपराध है, एक ईश्वर के द्वारा बनाया गया एक बहुत ही अभिशाप है गरीबी। तो उसने क्या हुआ, उसके दिल पर बहुत गहरे चोट हुए कि उसके साथ ऐसा व्यवहार हुआ क्योंकि वो गरीब था, ठीक है। तो आगे क्या होता है चलिए हम देखते हैं। तो उसे लगता था क्या गरीब होने के वजह से क्या दुनिया में उसकी कोई ज़रूरत नहीं है, कोई इज्जत नहीं है, क्यों लोगों ने उसके साथ ऐसा व्यवहार किया, ठीक है। तो उसे वो बहुत बुरा लगा। तो उसके बाद क्या हुआ, उसके बाद मजदूर ने जी जान से काम किया, दिन का आराम बेचा, रात की नींद बेच दी, शतरंज की चालें चली, छल कपट धोखे से धन पाया और धनी बन गया। अब वह मजदूर न था, अपने नगर का नामी रईस था। उसके संदूकों में रुपये और मुहरें थी। उसके रहने के लिए एक विशाल महल था। उसकी सेवा करने को दास दासियां थीं। उसकी सवारी को घोड़े और पा, पालकियां थीं और लोग उसके सामने सिर झुकाकर आते थे। एक दिन सांझ के समय वह पालकी पर सवार अपने घर लौट रहा था कि एकाएक उसकी पालकी रुक गई। उसने पूछा, क्या है? नौकर जवाब देता है, सरकार मजदूरों की बारात आ रही है। धनी बोला, उन्हें कहो एक और हट जाएं। नौकर बोला, वे कहते हैं सड़क सिर्फ तुम्हारे लिए नहीं है, इस पर हम भी चल सकते हैं। धनी, पाजियों को डंडे मारकर भगा दो, ये हमारा रास्ता क्यों रोकते हैं? देखिए, जब वही मजदूर गरीब था तो उसके साथ जब ये व्यवहार हुआ था तो उसे बुरा लगा था, लेकिन यही मजदूर जब अमीर बन गया तो उसके जो व्यवहार में भी बदलाव आ गए, है ना। अब जो वो खुद बुरा समझ रहा था वही काम वो खुद करने लगा।
तो उसने आ, कहा कि उन गरीबों को रास्ते से हटाओ। तो डंडे बरसने लगे, मजदूर चीखें मारते हुए इधर उधर भागने लगे। थोड़ी देर में वहाँ एक भी मजदूर न था, मगर उनकी चीखों से अमीर पालकी सवार का दिमाग खराब हो गया। उसने कहा, मुझे पालकी से उतार दो, मैं आराम करूँगा। नौकरों ने सड़क के किनारे गलीचे बिछा दिए और अपने मालिक को आराम से बिठा दिया और उसे ऐसा मालूम हुआ जैसे वो यहाँ कभी पहले भी बैठ चुका है, शायद कई वर्ष पहले, शायद किसी पिछले जन्म में। तो इस समय उसका शरीर अपनी पोशाक में गर्म था। उसके सामने उसके नौकर हाथ बांधे खड़े थे और शहर में उसके उसके राजसी महल का द्वार उसके लिए खुला था। वह नरम गलीचे पर पालथी मारकर बैठ गया और अपनी आँखें आकाश की ओर उठाकर बोला, हे प्रभु, इन अभागे मजदूरों के पास ना धन दौलत है, ना महल अटारियाँ, ना नौकर चाकर, फिर तूने इन्हें क्यों पैदा किया है? क्या सिर्फ़ इसीलिए कि ये हम लोगों के रास्ते में आ खड़े हों और हमारा समय नष्ट करें? आखिर दुनिया को इनकी क्या ज़रूरत है? तो देखिए, सुदर्शन जी ने ठीक ही लिखा है कि जब एक मजदूर खुद गरीब था तो उसे वो सब चीज़ें इतनी बुरी लगी, दूसरों का व्यवहार बुरा लगा। जब वो खुद अमीर बन गया तो वही सब जितने खराब गुण थे वो उसी में आ गए। तो ठीक है, तो ये ये तो मतलब नहीं है कि कोई धनी बन गया तो उसका व्यवहार ही बदल जाए। अच्छे लोगों का ये बर्ताव नहीं होता है, लेकिन मजदूर का जो पहले विचार उसके लिए दूसरों का था, वही विचार ये अपने मन में अब दूसरों के लिए ला रहा है। ठीक है, तो यही है व्यंग रचना के एक इंसान जब बदलता है, धन के लालच में, मोह में पड़कर जब बदलता है, अपनी इंसानियत खो बैठता है, तो उसके विचार शक्ति भी शून्य हो जाते हैं। ठीक है, जिसको वो अपने अतीत में वो अच्छा बोल रहा था, वो अभी उसके लिए बुरे हो गए। तो यही बात है कि हमें यहाँ से सीख मिलना चाहिए कि चाहे जैसी भी परिस्थितियाँ हों, हमें अपने बर्ताव कभी नहीं बदलने चाहिए। ठीक है, समय बदलता रहता है, लेकिन हमें अपने व्यवहार कभी नहीं बदलना चाहिए और इसके बारे में हमें सोचना चाहिए। ठीक है बच्चों, तो आप इसे पढ़िए और पूरे विषय को ध्यान से पढ़िए, फिर हम आगे वीडियो में जो उसका क्वेश्चन आंसर करेंगे। ठीक है, thank you.